यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। परम पिता परमात्मा हम सभी को सर्व खजानों से, सर्व प्राप्तियों से भरपूर करते हैं और इसलिए भक्ति में सभी अल्पकाल की प्राप्तियों के लिए परमात्मा को याद करते हैं। परंतु जब स्वयं परमपिता परमात्मा इस धरा पर अवतरित होते हैं तो हमें अविनाशी खजानों से भरपूर करते हैं और हमें जन्म जन्मांतर के लिए सर्व प्राप्तियों से, सर्व अविनाशी खजानों से भरपूर कर देते हैं। ये अविनाशी खजाने कौन से हैं जिससे जन्म जन्मांतर के लिए हमारी अप्राप्त कोई वस्तु ना रहे, और इन खजानों को बढ़ाने का तरीका क्या है? आज इसी विधि को हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
omshanti.
तो सब आज हम बात करेंगे 8 मई 73 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है सर्वोच्च स्वमान। तो सब परमात्मा कहते हैं कि इस समय का बड़े से बड़ा स्वमान यही हुआ कि परमात्मा के भी अभी तुम मालिक बनते हो। विश्व के मालिक बनने से पहले विश्व के रचयिता के भी मालिक बनते हो, शिव बाबा के भी मालिक हो, इसलिए मालिकम सलाम कहते हैं। सुपात्र बच्चा बाप का भी मालिक है। इस समय बाप को भी अपना बना लिया है। सारे कल्प में परमात्मा को ऐसे अपना नहीं बना सकते हो। अभी तो जब चाहो, जिस रूप में चाहो, उस रूप से परमात्मा को अपना बना सकते हो।
संगम युग पर हम सभी बच्चे परमात्मा को हर संबंध से भी याद करते हैं, माता पिता बंधु सखा, और हर संबंध का इस समय साकार के द्वारा अनुभव भी कराया।
हाँ जी। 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 हम्म।
अव्यक्त होने के बाद जिस दिन ब्रह्मा बाबा अव्यक्त हुए, उस दिन शिव बाबा ने एक वायदा भी किया बच्चों से कि बच्चे आप जब कहेंगे, जिस सेवा के लिए कहेंगे, मैं सदा हाजिर हूँ।
जी। बिल्कुल।
जब बुलाएंगे तब आऊँगा।
जी।
तो दादियों ने बाबा को बहुत नज़दीक से, जैसे मालिक बन करके आर्डर से बुलाया, बाबा ये जरी सेवा है, ये डायरेक्शन लेने हैं, आपसे बात करनी है, आपको आना है।
हम्म। जी।
और बाबा ने जैसे ही दादियाँ उनको संदेश भेजती थी, गुलजार दादी जी को निमित्त बनाया।
हम्म। हाँ जी।
और गुलजार दादी जब बाबा के पास जाती थी तो बाबा या तो डायरेक्शन तुरंत भेजते थे, संदेश देते थे, या खुद भी आ जाते थे।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
तो उस समय से ही जैसे बहुत अव्यक्त रूप में जब ब्रह्मा बाबा व्यक्त हुए तो शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा इस यज्ञ को आगे बढ़ाने के लिए जैसा दादियों ने जब कहा, हाँ जी, अवतरित हुए, आए, डायरेक्शन दिया, तो बहुत नज़दीक से उनको बहुत अच्छे प्यार से, संबंध से निमंत्रण दे करके बुलाना और उनसे हर बात पूछना, श्रीमत लेना, ये शुरू से ही चलता रहा है।
हम्म। जी।
इसलिए परमात्मा कहता है इस समय परमात्मा को भी आप बच्चों ने अपना जैसे सेवक बना लिया।
हम्म।
इसलिए हम उस रचयिता के भी मालिक बन गए जो वो कहने पर हमारे सब कर रहा है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं सबसे ऊंचा सम्मान तो ये है जो तुमने भगवान को ही अपना बना लिया।
हम्म। वैसे परमात्मा कहते हैं कि तुम आत्माओं को आत्माओं से लेना नहीं है, परंतु उन्हें देना है। सिर्फ एक बाप से ही लेना है, जो लिया है वह देना है।
क्योंकि लेने की अगर इच्छा रही कि ये मुझे दे तो मैं दूं, परमात्मा कहता है ये ऐसी चीज़ है जो मांगने से नहीं मिलती, इसलिए लेना तो एक से है सब कुछ।
हाँ जी। जी। हम्म। जी।
परमात्मा से अगर लेंगे और ले करके हम सबको देते चलेंगे तो वो सामने वाला अपने आप देगा।
जी।
इच्छा नहीं रखो, लेना तो एक से ही है। परमात्मा इतना सम्मान को दे रहे हैं, सम्मान दे रहे हैं। ऐसे हम सबको जो उसने दिया है, हम सबको ज्ञान दिया है, इतना सम्मान दिया है, वो हम सबको दें।
हम्म।
वो मुझे दे तो मैं दूं, ये रिटर्न का सौदा नहीं है।
हम्म।
कोई दे या न दे, हम उसको देते चलें।
परमात्मा कहते हैं कि अल्पज्ञ आत्माओं से अल्पकाल की ही प्राप्ति होगी, सर्वज्ञ बाप से सदाकाल की प्राप्ति होगी। तो जहाँ से लेना है वहाँ ले रहे हैं और जहाँ देना है वहाँ दे रहे हैं। अथवा कभी बदली कर देते हो। अगर आत्मा आत्मा को कुछ देती भी है तो बाप से लिया हुआ ही तो देगी ना। जरा भी किसी प्रकार की लेने की इच्छा अपने स्वमान से गिरा देती है।
कोई भी वैसे भी लौकिक जीवन में भी अगर कोई से कुछ लेने की इच्छा होती है, कोई कामना होती है, तो झुकना पड़ता है।
जी। जी।
हम अपने स्वमान में नहीं रह सकते हैं।
हम्म।
परमात्मा ने कभी भी मांगना सिखाया ही नहीं।
जी।
तुम दाता के बच्चे हो, तुम सबको देते चलो।
अगर मुझे कुछ देगी तो देगी तो उसका रिटर्न भी चाहेगी।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा कहता है बच्चे किसी से भी कोई चीज़ की इच्छा नहीं रखो, न सूक्ष्म में न स्थूल में, एक से लेते चलो।
हम्म।
परमात्मा सब खजानों का मालिक है, दाता है, उससे संबंध अच्छा है, उसकी आज्ञाओं पर हम चल रहे हैं, सब प्राप्तियां अपने आप होती जाएंगी।
हम्म।
और उससे जो मुझे हो रही हैं वो मैं दूसरों को दूं, दूसरों को बांटूं, अपने आप आएगा, बढ़ता जाएगा।
हम्म।
लेकिन अगर हम उनसे लेने की इच्छा रखेंगे तो हम अपने स्वमान में रह नहीं सकेंगे।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि जब औरों को भी देने के निमित्त बनते हो, उस समय अगर ये स्मृति में नहीं रहता कि बाप का खजाना दे रहे हैं, तो उन आत्माओं को श्रेष्ठ संबंध में जोड़ नहीं सकते हो। क्या ऐसी स्मृति में रहते हुए हर कर्म करते हो? नशा भी रहे अपने श्रेष्ठ स्वमान का, उनके साथ साथ और क्या रहता है? जितना बुद्धि में नशा होगा उतनी ही कर्म में नम्रता। इस नशे की निशानी यह है, नशा भी ऊंचा होगा लेकिन कर्म में नम्रता रहेगी, नैनों में सदैव नम्रता होगी।
कई बार कोई कोई ज्ञान दूसरों को जब सुनाते हैं तो अपना अपना चिंतन करके अपने को बहुत बुद्धिमान सिद्ध करना चाहते हैं।
जी। हाँ जी।
परमात्मा कहते हैं अगर तुमने अपने में ही फंसा के रखा किसी को, अपनी बुद्धि की बातें, अपना चिंतन, अपना मनन दूसरों को सुनाया और आप पर वो प्रभावित हो गया, माना आपने उसको परमात्मा के साथ संबंध नहीं जुड़ा पाया।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
अगर ये स्मृति रहती है, नशा तो है कि हम परमात्मा के बच्चे हैं, उसने हमको सब खजाने दिए हैं, लेकिन जो उसने दिया है वो मैं इनको दे रहा हूँ, तो उसका संबंध उनसे जुड़ा सकते हैं, नहीं तो अपने तक हम सीमित रखेंगे।
जी। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो इसलिए परमात्मा हम सबका ध्यान खिंचवाते हैं कि नशा जरूर रखो। अगर देने की भावना रही और मैं दे रहा हूँ तो इसमें अहंकार आ जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
परमात्मा का दिया हुआ मैं दे रहा हूँ तो अपनी कोई बड़ी बड़ाई है ही नहीं, नम्रचित बन जाओगे।
हम्म।
और जहाँ नम्रता है वहाँ पर हर एक का सम्मान मिलता है।
बिल्कुल। और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि विश्व का कल्याण नम्रता के बिना हो नहीं सकता। बाप को भी अपना तब बनाया जब बाप भी नम्रता से बच्चों का सेवाधारी बना। ऐसे ही फॉलो फादर।
इसमें ही फॉलो करना है। जरा भी मैं ना आए, मैं करता हूँ, मैं इसकी सेवा करता हूँ, मैंने इसको ज्ञान दिया। कई बार ये आ जाता है कि मैंने इसको ज्ञान दिया, ये आगे आ गया।
ये भगवान का बच्चा बन गया, और सूक्ष्म में उसको मैंपन दिखाई देता है, वो नम्रता नहीं दिखाई देती।
बिल्कुल।
तो इतने बड़े विश्व का कल्याण करने के लिए परमात्मा हमको ये बहुत बड़ा गुण सिखा रहे हैं।
हम्म।
ब्रह्मा बाबा प्रैक्टिकल में नम्रता का अवतार बन के रहे, कभी भी नहीं कहा मैं ये करता हूँ, मैंने ये किया।
बिल्कुल।
जहाँ बाबा की प्रशंसा किसी ने शुरू की, बाबा के बच्चे मैं तो कुछ भी नहीं करता हूँ, मैं तो बीच में दलाल के रूप में हूँ, कराने वाला करने वाला ऊपर वाला बैठा है या मेरे बच्चे कर रहे हैं।
हम्म। जी।
इतना नम्रता से बच्चों के बीच में रहे।
हम्म।
अपने बच्चों को कहते फॉलो फादर करो।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि संगम युग में मुख्य कितने खजाने हैं, आप लोगों को कितने मिले हैं? सभी से बड़े से बड़ा खजाना तो बाप मिला। पहले नंबर का खजाना तो ये है ना, जैसे किसी को चाबी मिल जाए तो गोया सब मिल गया, बाप मिल गया अर्थात सब कुछ मिल गया।
खजानों का मालिक है, जिसके पास सब खजाने हैं, जो सबको देने वाला है, वही हमारा बन गया।
जी। बिल्कुल।
जब भाग्य विधाता वरदाता अपना हो गया तो बाकी सारे खजाने तो उसके पीछे पीछे हैं ही।
हम्म। बिल्कुल।
तो जैसे किसी खजाने की चाबी किसी को मिल जाए तो दूसरे सब खजानों पर उसका अधिकार हो ही जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो इसलिए अगर हम सबने दिल से सच्चाई से बाबा को अपना बना लिया तो माना हमारा वो बन गया खजानों का मालिक, तो सारे खजाने हमारे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि और क्या मिला, वह भी साथ-साथ वर्णन करो। ज्ञान भी है और अष्ट शक्तियां भी हैं। एक एक शक्ति को अलग-अलग वर्णन करो तो अलग-अलग शक्ति भी खजाने के रूप में है। इस प्रकार जो बाप के गुण वर्णन करते हो वह गुण भी खजाने के रूप में वर्णन कर सकते हो। इस रीति से इस अमूल्य संगम युग के समय का एक सेकंड भी खजाना है। जैसे खजाने से प्राप्ति होती है वैसे इस संगम युग के एक एक सेकंड से श्रेष्ठ प्राप्ति कर सकते हो।
किसी के पास बहुत खजाना, बहुत संपत्ति हो, खजाना बाबा संपत्ति को कह रहे हैं, किसी के पास बहुत संपत्ति हो तो उसे जो चीज़ खरीदना चाहे, जो चीज़ लेना चाहे वो ले सकता है।
जी। जी। बिल्कुल।
ऐसे ही संगम पर ज्ञान, अष्ट शक्तियाँ और विशेष करके संगम का ही अमूल्य समय।
हाँ जी।
किसी ने इस समय की कदर की, एक एक सेकंड को सफल किया, व्यर्थ न जाने दे, तो उसके लिए वो समय ही बड़ा खजाना है।
जी।
क्योंकि इस समय एक मिनट भी अगर हम परमात्मा की याद में रहते हैं, उनकी याद से सब शक्तियां हमें प्राप्त होती हैं।
हम्म। हम्म।
तो जैसे वो खजाना हमारे पास जमा हो जाता है।
जी।
अगर व्यर्थ चला गया, हमारा समय ऐसी बातों में चला जाए, हम एक घंटा दो घंटा जिसके साथ बैठे, न ज्ञान चिंतन किया, न परमात्म चिंतन किया, पर चिंतन, व्यर्थ चिंतन कर लिया। तो जैसे हम उस समय को वैल्यू नहीं दे रहे हैं, समय को व्यर्थ गंवा रहे हैं, ये खजाने को व्यर्थ गंवा रहे हैं।
जी।
इतना टेंशन रख करके हम संगम के एक एक सेकंड को सफल करें।
हम्म।
जो सफल करेगा वो खजानों का मालिक बन जाएगा।
बिल्कुल भाई साहब।
परमात्मा कहता है ये बहुत बड़ा खजाना है, इस एक सेकंड एक मिनट में आप भविष्य 21 जन्मों की कमाई कर रहे हो।
तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि सूर्यवंशी अर्थात संपन्न, किसी भी बात में यदि संपन्न नहीं तो सूर्यवंशी नहीं कहेंगे। तो सभी खजानों को सामने रखते हुए अपने आप को चेक करो कि यह कहाँ तक है, कितनी अंदाज में है। ऐसे तो नहीं कि थोड़े में ही खुश हो गए हैं।
कई बार हमारे पास खजाना होता है, हम बीच बीच में उसको चेक नहीं करते।
जी।
मान लो किसी के पास स्टॉक है, जमा करके रख लिया, अनाज का ही स्टॉक मान लो कोई ने रखा है और बीच बीच में उसकी चेकिंग नहीं कर रहा है, कोई ऐसा उसमें घुन कीड़ा लग गया, खजाना बीच में खाली कर दिया।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो जब ज़रूरत पड़ी, देखा तो होते हुए भी उसके काम में नहीं आया।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है कई बच्चे इसमें खुश हो जाते हैं कि मेरे पास बहुत सारा स्टॉक है, सब कुछ है, ज्ञान मिला है, गुण है, शक्ति सब है, लेकिन अगर कोई कीड़ा लग गया और वो सबसे बड़ा कीड़ा जो है अपने इन अविनाशी खजानों को ख़त्म करने वाला, वो है मैंपन।
जी। हम्म।
इसको कहते हैं घुन है।
हाँ जी।
अगर जरा भी मैंपन है कि मेरे पास है, मैं, मैं इसका मालिक हूँ, तो ये मैंपन भी उसमें कीड़े की तरह ख़त्म करता रहता है।
जी।
ये खजाना देने से बढ़ता है।
हम्म।
वो हो सकता है विनाशी खजाना दिया जाए तो कम हो जाए। वैसे भक्ति मार्ग में भी कहते हैं धन दिए धन ना खुटे।
जी।
अगर हम धन दान करते हैं तो धन कम नहीं आता है, उसके रिटर्न में बहुत कुछ प्राप्त हो जाता है।
हाँ जी। जी।
और यह अविनाशी खजाना तो जितना हम दूसरों को देते जाते हैं उतना हमारा बढ़ता जाता है।
जी। और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि ये भी देखो कि पवित्रता का खजाना कहाँ तक अनेक आत्माओं को दान दिया है। अतीन्द्रिय सुख का खजाना भी देखना है कि ज़्यादा अपने प्रति लगाते हो या विश्व की सेवा अर्थ लगाते हो। परमात्मा कहते हैं कि अगर अपने पुरुषार्थ के प्रति ही ज्ञान का खजाना व शक्तियों का खजाना लगाते रहते हो तो वह भी संपूर्ण स्टेज नहीं हुई। अब दूसरों के प्रति लगाने का समय है।
जो भी खजाने हमें मिले हैं, सबसे बड़ा हमारे जो धारणाओं में पवित्रता का खजाना है।
जी। जी।
और इस पवित्र जीवन में जो खुशी मिलती है जिसको अतीन्द्रिय सुख कहा जाता है, केवल हम ही खुशी में रहें, उस सुख का अनुभव करें तो सीमित हो गया।
जी। हम्म। जी।
हमें उसका दान करना है, दूसरों को देना है।
जी। जी।
जितना हम दूसरों को खुशी का दान देंगे वो हमारी खुशी बढ़ती जाएगी।
अनुभव होने लगेगा।
जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं केवल अपने प्रति नहीं लगाओ, नहीं तो वो सीमित थोड़े मात्रा में रह जाएगा।
हम्म।
आप दूसरों को देते चलेंगे देते चलेंगे तो आपका बढ़ता जाएगा।
बिल्कुल।
तो परमात्मा ने हम सबको दाता बनाया है, अपने तक सीमित नहीं रखना है।
हम्म। जैसा परमात्मा कहते हैं कि जैसे ब्रह्मा बाप अपने रेस्ट का समय जो कि शरीर के लिए आवश्यक है, वह भी अपने प्रति न लगाकर विश्व कल्याण अर्थ लगाते रहते थे, ऐसे सर्वशक्तियां भी विश्व कल्याण प्रति लगे, न कि अपने प्रति।
ब्रह्मा बाबा का त्यागमय जीवन था।
जी।
इतनी बड़ी आयु में भी बाबा बहुत कम समय, दिन में तो बहुत थोड़ा समय के लिए लेटते थे, रेस्ट करते थे।
हम्म।
सारा समय ही उनकी बुद्धि में ज्ञान चिंतन, मनन, बच्चों से मिलना, बच्चों को पत्र लिखना, फुल टाइम सेवा में ही लगे रहते थे, विश्व कल्याण की सेवा में।
हम्म।
तो बच्चों को भी परमात्मा, ब्रह्मा बाबा दोनों ही प्रेरित कर रहे हैं, बच्चे जो तुम्हारे पास ये समय है इसको सेवा में लगाओ, विश्व कल्याण के कार्य में लगाओ।
और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि अभी एक ही समय में डबल काम करो, क्योंकि समय कम है। समय कम होता है तो डबल फोर्स की स्टडी करते हैं। ये भी ऐसे है, समय समीप आ रहा है तो दूसरों को देने के साथ-साथ अपना जमा करो।
हम केवल अपने लिए पुरुषार्थ करते रहें, योग करते रहें और मनन चिंतन करते रहें, तो परमात्मा कहता है केवल सिंगल सेवा नहीं करो, अपनी सेवा होना आवश्यक है, अपने पर ध्यान देना जरूरी है, लेकिन अगर हम विश्व कल्याण की सेवा में, मनसा योगदान देने की सेवा में, अच्छा मनन चिंतन करके ज्ञान रतन लुटाने में लगाते हैं तो डबल सेवा होती।
जी। जी।
दूसरी आत्माओं का भी कल्याण हो रहा है और अपना तो हो ही रहा है साथ साथ।
बिल्कुल। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि सर्विस तो अब ज़्यादा हो रही है, लेकिन वारिस दिखाई नहीं देते। क्यों? कारण विस्तार में तो बहुत हैं, लेकिन मूल कारण क्या है? उस समय अपनापन नहीं था। विश्व के कल्याण अर्थ अपना सभी कुछ देना है, वह भावना थी। एक नामी और इकोनॉमी वाले थे। सभी खजानों में इकोनॉमी थी, व्यर्थ नहीं गवाते थे। समय शक्ति जो ली है वह औरों को देनी है, अर्थात महादानीपन की स्टेज थी। फिर सब इसमें परमात्मा ने कहा कि वारिस नहीं निकलते, तो वारिस शब्द से क्या अभिप्राय है?
जब शुरू में सेवाएं शुरू हुई भारत के अंदर, तो जहाँ जहाँ हमारी दादियाँ गई, उन्होंने जो सेवाएं की उनके अंदर अपनापन नहीं था।
जी। जी। जी।
परमात्मा को प्रत्यक्ष करना है, कम खर्चे में करना है, कोई सेलिब्रेशन नहीं लेनी है, बहुत त्याग वृत्ति रखनी, उन्हें अपने प्रति कुछ भी नहीं था उनके।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने जिसको भी ज्ञान दिया वो आत्माएं क्वालिटी की समर्पित भाव वाली निकली।
हम्म।
उनके पास जो कुछ था वो सेवा में समर्पित किया।
जी।
वारिस उसको कहते हैं, जैसे बच्चा किसी के घर में आता है तो घर का मालिक होता है।
जी। हाँ जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि जो पहली सेवा हुई उसमें वारिस निकले।
हम्म।
ऐसे बच्चे आए जिन्होंने यज्ञ को इतना आगे बढ़ाया, उन्होंने समझा ये मेरा है।
हम्म।
आज जनता आती है, बहुत सारे स्टूडेंट बढ़ते हैं, खूब सेवाएं होती हैं, लेकिन किसी के अंदर मुश्किल से आता है ये यज्ञ मेरा है, मुझे इसमें जहाँ कमी है, जहाँ जिस जिस चीज़ की ज़रूरत है, जो सहयोग चाहिए मुझे करना है।
हम्म। हाँ जी।
वारिस उसको कहते हैं जो मालिक होकर के, बच्चा बन करके अपने घर को, इस यज्ञ को आगे बढ़ाए,
हम्म।
अधिकार से करे कि यहाँ ये कमी है, मैं इसको पूरा करूँगा। परमात्मा ने उस समय की बात उदाहरण दी कि दादियों ने जो सेवा की, इकोनॉमी से की, एक नामी बाबा को प्रत्यक्ष करने के लिए की, बहुत त्याग वृत्ति से की, कोई सेल्वेशन पहले नहीं मांगी। आज कोई सेवा करने जाता है तो सोचता है गाड़ी कहाँ है, साधन कहाँ है, पहले साधन ढूंढता है फिर सेवा पर जाता है।
जी।
उस समय दादियों ने इतना त्याग किया जो किसी से कोई साधन मांगा ही नहीं, उनको पता भी नहीं था।
जी। हम्म।
गए, पैदल गए, कई कई किलोमीटर पैदल चल करके सेवाएं की, कोई साधन नहीं मांगे, सेल्वेशन नहीं मांगी, खाने के लिए है या नहीं है, सूखी रोटी खाया, लेकिन सेवा के लिए जहाँ जरूरत पड़ी वहाँ भाग करके गए।
जी। जी। हम्म।
तो इसलिए त्याग से जो सेवाएं हुई, उनके बलिदान जो सेवाएं हुई, उसे वारिस निकले। और अभी साधनों के आधार से सेवाएं हो रही हैं, लोग अपना नाम करने के लिए सेवाएं कर रहे हैं, वृद्धि तो हो रही है लेकिन वारिस छिप गए हैं।
कुल। हम्म। हम्म। तो सब इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि स्वयं के त्याग से औरों का भाग्य बनता है। जहाँ स्वयं का त्याग नहीं वहाँ औरों का भाग्य नहीं बनता। बाप ने स्वयं का त्याग किया तभी तो आप अनेक आत्माओं का भाग्य बना। तो शुरू की स्थिति में स्वयं के सभी सुखों का त्याग था, इससे यह भाग्य बने।
ब्रह्मा बाबा ने प्रैक्टिकल में सब बातों का त्याग किया। कोई चीज़ कोई देता था, कोई महिमा करता था, नाम, मान, शान, सुविधाएं, किसी चीज़ को स्वीकार नहीं किया।
हम्म।
और उस त्याग के कारण इतना बड़ा सबका भाग्य बना, इतने सब वारिस बच्चे निकले।
हम्म।
और ऐसे निकले जो जैसे ब्रह्मा बाबा थे ऐसे उन्होंने उसको फॉलो किया।
बिल्कुल।
तो हम सबको ये बाबा कहते हैं त्याग से लोगों का भाग्य बना। और अगर भाग्य अभी बनाना है किसी का तो फॉलो फादर करो, बहुत त्याग वृत्ति से सेवाएं करो, तो अपने आप अच्छी क्वालिटी के वारिस क्वालिटी के लोग निकलेंगे और वो फिर यज्ञ को आगे बढ़ाएंगे।
हम्म। और इसीलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि अब फिर से वही महादानी बनने का संस्कार वह सदा सर्व प्राप्ति होते हुए भी और सर्व साधन होते हुए भी साधन में न आओ, साधना में रहो।
अभी साधना कम है, साधन ज़्यादा है। पहले साधन कम थे, साधना ज़्यादा थी, इसलिए अभी निरंतर उस साधना में रहो, अर्थात साधन होते हुए भी त्याग वृत्ति में रहो। तो भाई साहब, आज हमें कैसे त्याग से अपना भाग्य और अनेकों का भाग्य बनाना है, कैसे श्रेष्ठ स्वमान की स्थिति में स्थित रहना है, इन सभी ज्ञान की गहराइयों को हमने बहुत ही सहजता से, स्पष्टता से आपसे समझा। भाई साहब, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि हमें अपना श्रेष्ठ स्वमान सदा याद रखना है कि इस समय हम शिव बाबा के भी मालिक बनते हैं। स्वयं परमपिता परमात्मा हमें सिरताज बनाते हैं। परमात्मा ने कहा कि हमें महादानी बनकर ईश्वरीय खजानों का दान करना है और इसके लिए ईश्वरीय नशे के साथ-साथ नम्रता का गुण भी धारण करना है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। omshanti.
मुख्य सार, बड़े से बड़ा स्वमान, बाप के भी अभी तुम मालिक बनते हो। विश्व के मालिक बनने से पहले विश्व के रचयिता को सेवाधारी बनाते हो। ये है शुद्ध स्वमान। संगम युग के मुख्य खजाने। पहला, बड़े ते बड़ा खजाना बाप मिला, अर्थात सब कुछ मिल गया। दूसरा, ज्ञान। तीसरा, अष्ट शक्तियां। चौथा, बाप के गुण। गुणों को भी खजाने के रूप में वर्णन कर सकते हो। संगम का समय अर्थात हर सेकंड अनेक पद्मों से ज्यादा बड़ा खजाना है। महादानी जो होते हैं वो अपने खजाने भी दूसरों को दे देते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G.